Hi everyone and welcome back to my channel. तो आज मैं शेयर करने वाली हूँ बहुत ही इजी मेथड कि आप किस तरीके से अपने facial hair रिमूव कर सकते हैं बहुत ही नेचुरली और बहुत ही अच्छे तरीके से, और इससे आपकी धीरे धीरे हेयर ग्रोथ भी कम हो जाएगी। तो आज मैं वैक्सिंग मेथड यूज़ कर रही हूँ, बट उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी हिट कर दीजिए ताकि मैं कोई भी नई वीडियो जब भी डालूँ आपके पास वो सबसे पहले पहुँचे, जिससे आप उसे सबसे पहले देख सकें। तो आज मैं वैक्सिंग मेथड यूज़ करूँगी अपने facial hair को रिमूव करने के लिए। आप देख सकते हैं कि अभी मेरे फेशियल facial hair बहुत ज़्यादा है, बट कुछ देर बाद मेरे एकदम रिमूव हो जाएंगे। तो हम जल्दी से चलते हैं पार्लर में। तो मैं अभी पार्लर आ चुकी हूँ और मैं अपने facial hair रिमूव करने की तैयारी कर रही हूँ। तो अभी हेड बैंड बांध दिया गया है, उसके बाद अब मैं फेशियल ऑयल यूज़ कर रही हूँ। तो मैं ये सारी चीज़ें आपको बताऊंगी अभी आगे वीडियो में कि मैंने कौन-कौन से प्रोडक्ट यूज़ किए हैं, कौन-कौन से ऑयल यूज़ किए हैं और कौन सा वैक्स यूज़ किया है। वैक्स के बाद हमने मास्क भी लगाया है। तो मैं आज बहुत ही ज़्यादा अच्छे से आपको बताऊंगी। आप जब भी देखते होंगे आप वैक्स करवाते हैं तो आपको दाने निकल आते हैं। क्यों निकल आते हैं? क्योंकि आप सही तरीके से वैक्सिंग नहीं कराते हैं। तो आज मैं आपको राइट मेथड बताऊंगी कि आपको पहले फेशियल ऑयल लगाना है, फिर वैक्स कराना है और उसके बाद अपने पोर्स को बंद करने के लिए मास्क लगाना है। तो आप देख सकते हैं कि कुछ इस तरीके से हमारे फेस पे बहुत ज़्यादा facial hair होते हैं, उनको रिमूव करने के लिए हम बहुत सारे मेथड यूज़ करते हैं। घर में भी हम बहुत सारी चीज़ें यूज़ करते हैं, बट उससे ज़्यादा असर नहीं होता है। और होममेड तरीके से बहुत ही नेचुरल तरीके से इतनी ईजिली हेयर नहीं निकाले जा सकते। तो मैं वैक्सिंग मेथड यूज़ कर रही हूँ। वैक्सिंग मुझे बहुत ज़्यादा अच्छे से सूट करता है, मेरे चेहरे को एकदम क्लीन कर देता है और सबसे अच्छी बात है कि ये धीरे धीरे मेरे हेयर ग्रोथ को भी कम करता है, जिससे मेरे facial hair बहुत ही कम आते हैं। मुझे रेयरली तीन से चार महीने में एक ही बार कराना पड़ता है और ये बहुत अच्छे तरीके से मेरे फेस के सारे हेयर को रिमूव करके बहुत ही प्यारा ग्लो देता है। तो कुछ इस तरीके से आपको बहुत ही अच्छे और सर्टिफाइड पार्लर में ही जाके इसको कराना चाहिए, हर जगह पे नहीं करा लेना चाहिए। और प्रोडक्ट को भी आप यूज़ करते टाइम अपने हाथ पे पैच लगा के ज़रूर देख लें कि आपको वो सूट कर रहा है कि नहीं सूट कर रहा है। बट मैं जो आपको प्रोडक्ट आज बताऊंगी उसे आपको कहीं भी अप्लाई करके ज़रूरत नहीं है देखने की कि वो आपको सूट करेगा कि नहीं करेगा। डेफिनेटली सूट करेगा, मैं जो सारे प्रोडक्ट आपको बता रही हूँ। तो इस तरीके से पूरे फेस पे हमें कराना है, हमें नेक एरिया को भी कवर करना है। यस, हमारे नेक पे भी छोटे-छोटे बाल होते हैं जिसकी वजह से हमारा फेस उतना अच्छा नहीं ग्लो कर पाता है। बहुत ज़्यादा facial hair होने की वजह से हमारा रंग भी बहुत ज़्यादा डल लगता है। अगर हम फेयर भी होते हैं तब भी हमारा बहुत डल लगता है स्किन। और सबसे अच्छी बात है कि वैक्सिंग कराने के बाद हमारे फेस की टैनिंग भी ख़त्म हो जाती है। यस, तो धूप में अभी सर्दियाँ आ रही हैं, अब धूप में ज़्यादा निकलते हैं तो आपके फेस पे बहुत ज़्यादा टैनिंग हो जाती है। गर्मियों में भी बहुत ज़्यादा टैनिंग हो जाती है।
तो फेस वैक्स से आपकी टैनिंग भी रिमूव हो जाएगी और आपका फेस बहुत ही अच्छा ग्लो करेगा। आपको अलग से पार्लर में जाके क्लीन अप या फेशियल नहीं कराना पड़ेगा। यस, मैं कभी भी पार्लर में फेशियल वगैरह नहीं कराती हूँ, बट ये वैक्सिंग मेथड मैं यूज़ करती हूँ अपने facial hair को रिमूव करने के लिए। मैं इसको भी घर पे कर लेती, बट अदरवाइज़ ये घर पे अच्छे से मुझसे नहीं हो पाता है, इसलिए मैं पार्लर की हेल्प लेती हूँ। बट आपको सही प्रोडक्ट ही लगा के अपने facial hair को रिमूव करना है और बहुत ही अच्छी तरीके से। तो आप जब भी जाएँ पार्लर में अपनी फेस वैक्स को कराने के लिए तो याद रहे कि आप उन्हें ये सारे प्रोडक्ट रिकमेंड करें कि आप मेरे फेस पे यही यूज़ करें। और जो है फे, फेस वैक्स की जो स्ट्रिप्स होती हैं उनको भी छोटी छोटी उनसे बोले काट लें, और जिससे जिसकी वजह से आपको कोई भी दिक्कत ना हो बाद में। और आप मैं अपर लिप्स भी इसी वैक्स से कवर करती हूँ, यानी मेरे पूरे ओवरऑल फेस वैक्स के लिए मैं ये सारे प्रोडक्ट यूज़ करके और पूरे फेस facial hair को रिमूव करवाती हूँ। और आप देख सकते हैं कि अभी मेरा facial hair removal हो चुका है, वैक्सिंग बहुत अच्छे से हो चुकी है और बहुत ही प्यारा ग्लो आ गया है। तो वैक्सिंग के पहले भी हमें ऑयल लगाना है, यानी कोई पाउडर वगैरह नहीं लगाना है, सिर्फ ऑयल लगाना है। और वैक्सिंग ऑयल आता है Rica का, तो आपको ऑयल लगाना है। उसके बाद में भी जब आपका वैक्स हो जाए उसके बाद भी ऑयल लगाना है। उसके बाद आपको लगाना है मास्क। मास्क क्यों लगाते हैं? क्योंकि हमारे ओपन पोर्स हो जाते हैं, पोर्स खुल जाते हैं वैक्सिंग के बाद, इसलिए हम मास्क लगा के उन्हें बंद करते हैं। तो मैं अब 10 मिनट का वेट करूँगी, जब ये मास्क सूख जाएगा तो इसे धुल दूँगी मैं। तो मैंने facial hair को रिमूव करने के लिए जो प्रोडक्ट यूज़ किए हैं उसमें से पहला प्रोडक्ट है ये Rica का फेशियल ऑयल। तो वैक्स करने से पहले आपको ये ऑयल लगाना है और बाद में भी ये ऑयल लगाना है, यानी आपको वैक्सिंग के लिए कोई पाउडर वगैरह अपने फेस पे नहीं लगाना है। कुछ इस तरीके के दिखता है। आप ये सारे प्रोडक्ट अपने सैलॉन में या पार्लर में रिकमेंड करें कि मेरे फेस पर यही यूज़ करें। आप देख सकते हैं ये Rica का है, Rica बहुत अच्छा होता है, वैक्स बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। तो आपको वाइट चॉकलेट Rica का यूज़ करना है। और ये मास्क है, ये कुछ इस तरीके का दिखता है। मैं आपको इसकी डिटेल अभी आगे वीडियो में बताती हूँ। इसकी स्मेल बहुत ही ज़्यादा अच्छी है, बहुत ही नेचुरल तरीके से मेरे पोर्स को बंद करता है। और सबसे इम्पॉर्टेंट है कि मैं ले रही हूँ ये Rica का मिल्क फेशियल वैक्स, जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। आपके फेस के एक एक बाल को अच्छे से रिमूव करता है और बहुत ही प्यारा ग्लो देता है। तो Rica ऑयल का टेक्सचर कुछ इस तरीके से आप देख सकते हैं, बहुत स्मूथ है, बहुत लाइट वेट है, बहुत जल्दी एब्जॉर्ब हो जाता है और ये आपके फेस को बहुत ही अच्छा ग्लो देता है। और तो मैं ये प्रोडक्ट यूज़ कर रही हूँ, आप देख सकते हैं कि मैंने वैक्स के लिए लिया है Rica का वैक्स। तो ये मिल्क वैक्स है जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। तो ये मोस्टली हमारे फेस पे ही यूज़ होता है क्योंकि ये बहुत ही सेंसिटिव है, आपका फेस एरिया बहुत सेंसिटिव होता है, तो ये सेंसिटिव वालों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है। और Rica wax जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है, Rica फेशियल ऑयल, तो ये रोज़ एसेंस का ऑयल है, इसमें ये आफ्टर वैक्स लोशन है। आप इसको प्री मतलब वैक्स कराने से पहले भी आपको इसे लगाना है, इस लोशन को यानी ऑयल को, उसके बाद भी लगाना है आपको। तो ये बहुत ही जेंटल तरीके से आपके facial hair को निकालने में मदद करता है, ये आपके हेयर को सॉफ्ट कर देता है जिससे वो ईजिली निकल जाएं, ताकि कोई भी इंजरी आपको ना हो। और ये सारे प्रोडक्ट बहुत ही ज़्यादा सेफ़ हैं, आप यही प्रोडक्ट यूज़ करें जिससे आपको कोई भी दिक्कत ना हो और ये आपको डेफिनेटली सूट करेंगे, आपको अलग से लगा के देखने की ज़रूरत नहीं है। तो मास्क के लिए मैंने यूज़ किया है वी एल सी सी का एक्नी मैजिक मास्क। ये बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है और बहुत ही अच्छा ग्लो देता है और वैक्स के बाद आपके भी कोई भी एक्नी और यानी पिंपल्स को आने से भी रोकता है। जैसे कि आप देख सकते हैं इसमें सैंडलवुड, टर्मरिक और बंगाल कीनो का एक हर्ब होता है वो भी इसमें ऐड है, जिससे आपके फेस पे बहुत अच्छा ग्लो लाता है। और वैक्सिंग के बाद जब भी आपको एक्नी प्रॉब्लम हो जाती है उससे ये भी नहीं होगी और आपके सारे पोर्स भी बंद हो जाएंगे। तो अब इस फेस वैक्स को हटाने का टाइम आ गया है और नेचुरल ग्लो आपको बहुत ही जल्दी दिखने वाला है। तो अभी हमें मॉइस्ट कॉटन से या फिर किसी भी वाइप से क्लीन कर लेना है। क्लीन करने के बाद आपका फेस कुछ इस तरीके से ग्लो करेगा। आप देख सकते हैं एक भी facial hair मेरे फेस पे अब नहीं है और बहुत ही ज़्यादा अच्छा ग्लो मिला है मुझे। आप देख सकते हैं लाइव रिज़ल्ट आपके सामने है कि मेरा फेस पहले कैसा था और अभी कैसा हो चुका है। ये फेस वैक्स मेरे हेयर ग्रोथ को भी कम करता है, जिससे मेरे आगे चल के भी हेयर ग्रोथ कम हो जाएगी, यानी बहुत ही रेयर आपके facial hair आएंगे। और बहुत अच्छे तरीके से इसने क्लीन कर दिया है। ग्लो तो आप देख ही सकते हैं कि मेरे फेस पे भी कैसा ग्लो है। तो ये था मेरा आज का वीडियो। आई होप ये आप सबको बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। और हाँ, बेल आइकन को भी हिट करना बिल्कुल ना भूलें, जिससे आपको सही टाइम पे मेरे आने वाली नई सारी वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाए। तो अगर आपको वाइट हेड्स या ब्लैक हेड्स की भी प्रॉब्लम है तो वैक्सिंग के बाद वो भी रिमूव हो जाएगी। And thank you so much, bye bye, take care.